तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Shyam Chauhan और आप देख रहे हैं SK car world. और सामने अपने है मारुति सुजुकी की swift VXI variant है और ये इसकी मिलती है हमारे हमें चाबी, जो कि वही जो मारुति टिपिकल जो कि हमेशा देता रहे वही इसके अंदर आप हमें मिलती है। कीमत की बात करें तो यह हमें पड़ेगी सात लाख चौरानवे हज़ार, मोटा मोटा माने तो आठ लाख की हमें पड़ेगी। अब देखो डिज़ाइन लैंग्वेज की बात करते हैं तो आपको इस तरफ पहले मैं हेडलाइट के बारे में बता देता हूँ। हेडलाइट जो है आप देखोगे यहाँ से स्टार्ट होती है और यहाँ पर आके ये ख़त्म होती है। इसके अंदर आपको हेलोजन बल्ब मिलता है, जो कि ये आपकी हाई बीम और लो बीम दोनों का काम करता है। साथ में यहाँ पर हेलोजन के अंदर ही आपको इंडिकेटर भी मिलता है। बहुत से लोग ये मानते हैं कि swift dzire और swift में आ, कुछ ज़्यादा फ़र्क है नहीं, लेकिन हालांकि इसमें फ़र्क है। वो फ़र्क क्या है मैं आपको बता देता हूँ। देखो जो डिज़ायर है वहाँ पर आपको यहाँ पर राउंड शेप मिलता है, जबकि यहाँ पर आपको swift में राउंड शेप नहीं मिलता। और यहाँ पर एक एलिमेंट आपको यहाँ पर मिलता है जो कि फॉग लैंप की जगह जगह यहाँ पर दी गई है। यहाँ यहाँ पर आपको टोइंग हुक की जगह दी जाती है। अब देखो ग्रिल की बात करें तो यहाँ पर बीच में आपको बहुत ही बड़ी सी क्रोम की लाइनिंग दी जाती है और बीच में यहाँ पर आपको सुजुकी का लोगो मिल जाता है। नंबर प्लेट लगाने की जगह यहाँ पर है। एक वेंट यहाँ पे दिया गया है इंजन कूलिंग के लिए या अपनी एसी कूलिंग के लिए। swift dzire और swift में बहुत से अंतर हैं जो कि आपको अभी मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। बहुत से लोग सोचते हैं कि ये और वो कार बिल्कुल सेम ही है, लेकिन नहीं, वो अलग है। अब देखो साइड प्रोफाइल की बात करें तो ये बहुत ही सिंपलिस्टिक बनाई गई है, जिससे कि लॉन्ग टर्म में आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप काफ़ी लंबे समय तक इसे चलाओगे और आप बोर नहीं होगे किसी भी तरह से। अब साइड प्रोफाइल में हमारी नज़र जो है सबसे पहले पड़ती है टायर पर, जो कि आपको स्टील रिम ही दिए गए हैं। स्टील रिम में आपको जो टायर साइज़ है वो आपको चौदह इंच के टायर साइज़ मिलते हैं। अब सस्पेंशन ट्रेवल की बात की जाए तो वो देखिए आप, सस्पेंशन ट्रेवल जो है आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। ये आपको अच्छी तरीके से कवरिंग मिलती है, जो कि इंजन गार्ड की तरह इंजन की जो प्रोटेक्शन है उसके लिए काम करती है। अब ये वो कार है जिसने इंडिया के अंदर hatchback सेगमेंट के अंदर अच्छी तरीके से अपनी धाक जमा रखी है, क्योंकि ये जो कार है इसका जो एवरेज है वो आपको बहुत ही अच्छा मिलता है। ट्वेंटी प्लस आपको इसके अंदर एवरेज देखने को मिलता है। अब India side sorry O R B M की बात करते हैं, जिसके अंदर आपको साइड इंडिकेटर जो ओ आर बी एम के अंदर ही आपको मिलते हैं। अब हैंडल, डोर हैंडल की बात करें तो डोर हैंडल आपको इसके अंदर बॉडी कलर ही मिलते हैं। रूफ जो आपको पूरी तरीके से वाइट मिलती है और साइड एलिमेंट जो आपको इसके अंदर ब्लैक दिए गए हैं। वही चौदह इंच के टायर जो आपको पीछे प्रोफाइल में मिलते हैं। अब इसके बैक प्रोफाइल की अगर बात करें, सबसे पहले जो आपकी नज़र पड़ेगी वो आपको दिखेंगे चार पार्किंग सेंसर पर, और उसके बाद आपकी नज़र पड़ेगी यहाँ पर जो swift लिखा हुआ है ना, यहाँ पर मारुति का लोगो जो है आपको यहाँ पर मिलता है सुजुकी का। किसी भी प्रकार का डिफोगर वाइपर आपको इसके अंदर मिलता है नहीं मिलता, लेकिन आपको हाई स्टॉप लैम्प यहाँ पर दिया गया है। एंटीना आपको यहाँ पर मिलता है, जो कि नॉर्मल वही एंटीना जो आप नॉर्मल गाड़ी में दिया जाता है वही मिलता है।
अब इसकी बैक लाइट की बात करें, टेल लाइट की बात करें तो आपको ये जो एरिया है यहाँ पर, ये आपको एलईडी में दिया गया है। ये जो है ना इंडिकेटर, ये आपको हेलोजन में दिया गया और ये भी आपको हेलोजन के अंदर दिया जाता है। अब बात कर लेते हैं सबसे पहले इसकी सेकंड रो की। देखो सेकंड रो में जाने के लिए आपको यहाँ पर इसका डोर का हैंडल दिया गया है जो कि थोड़ा यूनिक है। दो तीन और गाड़ियों में ऐसा ही हैंडल मिलता है, वो कौन सी कार है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। अब सबसे पहले तो डोर की जो ओपनिंग है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। डोर ओपनिंग जो है इसकी ठीक ठाक है, आ, मुझे सही लगी। डोर काफ़ी बड़ा तो नहीं है लेकिन आ, उतरने में और बैठने में आपको कोई किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब देखो डोर ट्रिम की बात करें तो यहाँ पर डोर लीवर दिया गया है जो कि क्रोम के अंदर दिया जाता है। यहाँ पर आपको पावर विंडो का बटन दिया गया है जिस पर आपको किसी भी प्रकार की कोई आ, मार्किंग या लाइटिंग नहीं दी गई है। यहाँ पर आपको थोड़ा स्पेस और मिलता है, यहाँ से आप डोर को जो है पकड़ भी सकते हैं, ग्रैब कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक वाटर होल्डर दिया गया है, इस तरफ आपको इसके पास में ही स्पीकर ग्रिल जो है वो आपको दिया गया है। अब इसके अंदर की स्पेस की अगर बात करें तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इसका थाई स्पोर्ट। थाई स्पोर्ट की बात करें तो थाई स्पोर्ट जो है आपको इसके अंदर आ, अच्छा खासा थाई स्पोर्ट जो आपको देखने को मिलता है। और साथ ही जो सीट्स है थोड़ी सी ऐसी उठी है जिसकी वजह से आपको बैठने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। थाई स्पोर्ट में भी किसी प्रकार की कोई कमी आपको महसूस नहीं होगी। सीट के फैब्रिक की बात करें तो ये जो है आपको आ, कपड़े की सीट मिलती है, यानी कि फैब्रिक सीट ही आपको इसके अंदर दी गई है। और साथ ही में हेडरेस्ट जो है आपको फिक्स इसके अंदर मिलता है, ये किसी भी प्रकार के एडजस्टेबल इसके अंदर आपको नहीं दिया गया है। अब सीट की कुशनिंग की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको थोड़ी सी हार्ड मिलेगी, यहाँ पर आपको ज़्यादा सॉफ्ट मिलेगी। आ, मेरा अंदाज़ ये है कि अगर आप कहीं पास में ही जा रहे हो 50 किलोमीटर 100 किलोमीटर तो आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर उससे ज़्यादा लंबे समय तक आप कार को ड्राइव करोगे या इसमें बैठे रहोगे तो आपको शायद थोड़ी सी प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। थ्री पॉइंट सीट बेल्ट आपको दिया गया है इसके अंदर। अब बात कर लेते हैं इसके अंदर बैठ के स्पेस की। ये जो सीट है ये मैं अपने हिसाब से पहले एडजस्ट कर लेता हूँ। वो जो सीट है ड्राइवर सीट मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट कर ली है। अब देखते हैं इसके अंदर बैठ के जो स्पेस है वो कैसा है। डोर को कर लेते हैं बंद, ठीक है, डोर हो गया बंद। अब स्पेस की बात की जाए तो नी रूम आपको बेहतरीन मिलता है, लेग रूम भी आपको अच्छा खासा मिलता है। और थाई स्पॉट की बात करें तो उसमें मुझे थोड़ी सी आ, कमी लगी मेरे हिसाब से। आ, अगर मेरे हाइट का कोई बंदा अगर यहाँ पर बैठता है तो उसको कुछ खास प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर हम हम हेडरूम की बात करें तो हेडरूम भी आपको ठीक ठाक ही मिल जाता है, इसके अंदर कोई ज़्यादा समस्या आपको नहीं होगी। ग्रैब हैंडल की बात करें तो ग्रैब हैंडल आपको इस, इस तरफ भी मिलता है और उस तरफ भी आपको ग्रैब हैंडल मिलता है, लेकिन ये सॉफ्ट क्लोज के साथ आपको दिया गया है। अब अगर बात करें इसके हम्प की तो हम्प आपको अच्छा खासा इसके अंदर दिया गया है। आ, अगर इसमें चार बंदे बैठ कर जा रहे हैं तो आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन अगर आपके आप पांच बंदे हैं, प्रॉपर पांच बंदे हैं, अडल्ट हैं, तो शायद आपको थोड़ी प्रॉब्लम है। बच्चा अगर बीच में बैठ रहा है तो उसको आ, मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ पर एक कप होल्डर दिया गया है, इस तरफ आप देख ही सकते हैं।
और रही बात तीन जनों के आराम से बैठने की बात, तो हाँ तीन जना जो है आराम से बैठ सकते हैं। यहाँ पर एक पार्सल ट्रे है जो कि मुझे इसकी क्वालिटी जो है मुझे अच्छी लगी। लाइटिंग की बात करें तो किसी भी प्रकार की आपको लाइटिंग जो है यहाँ पर पीछे की तरफ नहीं मिलती है, लाइटिंग जो है आपको आगे की तरफ ही मिलती है। अब डैशबोर्ड की बात कर लेते हैं। सबसे पहले डैशबोर्ड जो है आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है, लेकिन क्या फीचर है बाकी सब जो चीज़ें हैं वो हम आगे चलकर बात करते हैं। अब जो है फ्रंट रो की बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम ड्राइवर डोर को खोलते हैं। ड्राइवर डोर की जो ओपनिंग है वो मुझे ज़बरदस्त लगी, बहुत ही अच्छी है। और डोर ट्रिम की बात करें तो यहाँ पर आपको फैब्रिक के अंदर सॉफ्ट टच मटेरियल यहाँ पर लगाया गया है और यहाँ पर आपको कार्बन फाइबर टाइप फिनिश जो है आपको दी गई है। यहाँ पर चार पावर विंडो के बटन दिए गए हैं। यहाँ पर जो लीवर है वो क्रोम के अंदर आपको दिया गया है। ये है ओ आर वी एम के कंट्रोल यहाँ पर मिलते हैं। कुछ स्पेस एक्स्ट्रा जो आप यहाँ पे मिलता है आपको, और एक वाटर होल्डर भी यहाँ पे मिलता है। इसके पास में ही आपको एक स्पीकर ग्रिल भी मिलता है। ओवरऑल जो डोर है उसकी ओपनिंग मुझे अच्छी लगी, सबसे बढ़िया बात। अगर हम बात करें इस तरफ तो आपको यहाँ पर रिक्वेस्ट सेंसर तो नहीं मिलता, लेकिन हाँ की लगाने की जगह यहाँ पर आपको दी गई है। अब बात कर लेते हैं सबसे पहले इसके ड्राइवर सीट की थाई सपोर्ट की। देखो ड्राइवर सीट की जो थाई सपोर्ट है वो मुझे पीछे की जो सीट थी उससे भी मुझे ज़बरदस्त लगी। इतनी जगह आपको आगे मिलती है। उसके अलावा ये सीट जो है ये ऐसे थोड़ी सी उठी हुई है, जिसकी वजह से आपको थाई सपोर्ट में किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सीट को एडजस्ट करने के लिए आपको मैनुअल ही एडजस्टमेंट लीवर्स जो दिए गए हैं, ये आप इसका रिक्लाइन एंगल जो है वो सेट कर सकते हैं। इससे आप इसकी हाइट जो है वो एडजस्ट कर कर सकते हैं। और अगर आपको सीट को आगे और पीछे करना है तो यहाँ पर एक लीवर और यहाँ पर दिया गया है। थ्री पेडल जो है यहाँ पर दिया गया है। और डेड पेडल जो है प्रॉपर तो नहीं, पर हाँ एक डेड पेडल दिया ज़रूर गया है आपको। यहाँ पर आपको ट्रैक्शन ऑन ऑफ करने का कंट्रोल और हेडलाइट एडजस्ट के कंट्रोल यहाँ पर दिए गए हैं। इस तरफ आपको की लगाने के लिए जगह मिलती है। स्पेस की और बाकी फीचर की बात करते हैं। अंदर बैठकर अंदर बैठ जाते हैं और डोर को करते हैं बंद। सबसे पहले बात कर लेते हैं स्टीयरिंग व्हील की। अब स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो लेदर रैप तो आपको नहीं मिलता और थ्री स्पोक स्टीयरिंग व्हील आपको इसके अंदर मिलता है। यहाँ पर आपको कंट्रोल जो दिए गए हैं ये इस तरफ आपके जो म्यूजिक सिस्टम है इसके कंट्रोल आपको मिलते हैं। यहाँ पर आपको टेलीफोन के कंट्रोल दिए गए हैं और ब्लूटूथ के कंट्रोल यहाँ पर दिए गए हैं। इस तरफ आपको वाइपर के कंट्रोल मिलते हैं और इस तरफ आपको मिलते हैं हेडलाइट के कंट्रोल। कार को कर लेते हैं ऑन। सामने अपने मिलता है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जो कि मुझे बहुत ही अच्छा देखने में लगा। बीच में इसके एक एमआईडी मिलती है, यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है जो कि वार्निंग लाइट होती है वो आपको यहाँ पर दी जाती हैं। इस तरफ आपको मिलता है स्पीडोमीटर, यहाँ पर आपको टेकोमीटर मिलता है जिसके अंदर भी आपको आ, कुछ वार्निंग जो है जो मिल जाती हैं।
आ, इसको कंट्रोल करने के लिए एमआईडी को आपको आ, इस तरफ यहाँ पर कंट्रोल्स दिए गए हैं और ये कंट्रोल यहाँ पर आपको दिया गया है। यहाँ पर आपको हार्ड प्लास्टिक मिलता है, जो कि मुझे इसकी फिट एंड फिनिश जो है मुझे अच्छी लगी। यहाँ पर आपको सिल्वर टाइप का थोड़ी सी फिनिश यहाँ पर दी गई है। वही मटेरियल जो यहाँ पर यूज़ यहाँ पर यूज़ किया गया है वही यहाँ पर यूज़ किया गया है। ग्लव बॉक्स की बात करें तो डिसेंट है और ये कूल्ड आपको नहीं मिलता। यहाँ पर यहाँ पर जो आपको इसका हैजार्ड लैंप का बटन जो है वो दिया गया है। सेंटर कंसोल की बात करें तो आपको इसके अंदर एक म्यूजिक सिस्टम मिलता ज़रूर है, लेकिन वो म्यूजिक सिस्टम आपको टच डिस्प्ले के साथ नहीं मिलता, लेकिन ये आपको टच रिस्पॉन्स के साथ ज़रूर मिलता है। टच रिस्पॉन्स डिस्प्ले ज़रूर दी गई है, लेकिन आपको इसके अंदर डिस्प्ले जो है वो नहीं मिलती। इसके अलावा मैनुअल एसी जो है वो यहाँ पर मिलती है आपको। और इसके नीचे जो है आपको एक 12 वोल्ट का सॉकेट यहाँ पे दिया गया है और एक यूएसबी और एक ऑक्स का पोर्ट यहाँ पर दिया गया है। कुछ स्पेस जो है आपको यहाँ पर मिलता है। इसके पास ही आपको मिलते हैं दो वोट कप होल्डर। ये आपका फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन जो आपको यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर थोड़ा स्पेस और मिलता है जिसे और अच्छी तरीके से यूटिलाइज किया जा सकता है, लेकिन नहीं किया गया। यहाँ पर आपको इसका पार्किंग ब्रेक मिलता है और इसके अंदर आपको हैंड रेस्ट आपको नहीं मिलता है। सनवाइजर की बात करें तो इसके अंदर आपको मिरर तो मिलता है, लेकिन किसी प्रकार की लाइटिंग जो है वो नहीं मिलती। यहाँ पर आपको लाइटिंग मिलती तो है, लेकिन ये हेलोजन के अंदर मिलती है और यहाँ पर इसके माइक दिए गए हैं। इस तरह आपको मिरर भी नहीं मिलता, लाइट भी नहीं मिलती, लेकिन टिकट होल्डर ज़रूर मिलता है। बात करें इसके फिट एंड फिनिश लेवल की, अगर फिट एंड फिनिश लेवल की बात करें तो इसकी जो फिट एंड फिनिश लेवल है वो मुझे काफ़ी अच्छी लगी, बेहतर लगी। अब इसकी एक बार जो है नॉइज़ कैंसलेशन और देख लेते हैं। इंजन को करते हैं स्टार्ट। बी एस सिक्स इंजन है, बीस की आपको, बीस प्लस की आपको एवरेज दे देता है। बारह सौ सी सी का इंजन है। और इंजन की नॉइज़ की या वाइब्रेशन की बात करें तो आपको इसके अंदर किसी प्रकार की कोई नॉइज़ या वाइब्रेशन आपको इसके अंदर देखने को नहीं मिलती है। काफ़ी ज़्यादा स्मूथ राइडिंग आपको इसके अंदर मिलेगी। अब I R V की बात करें तो ऑटो डिमिंग नहीं मिलता इसके अंदर, आपको मैनुअल ही आपको डे और नाइट मिरर दिया गया है। हेडरेस्ट की बात करें तो आपको इसके अंदर जो आगे की जो सीट है उसमें एडजस्टेबल हेडरेस्ट इसके अंदर मिलते हैं। अब एक चीज़ जो मैंने आपको नहीं दिखाई है वो है इसका बूट, जो कि हम अभी जाकर देख लेते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके बूट स्पेस की। देखो बूट स्पेस को खोलने के लिए यहाँ पर एक बटन जो है, डेडिकेटेड बटन जो है वो दिया गया है, उसके बाद ये अपने आप ओपन हो जाती है।
अब बूट की अंदर की बात करें तो पूरी तरीके से आपको वेल्ड कवर जो है वो मिलता है। और सीट की बात करें तो आप इसे फोल्ड तो कर सकते हैं, लेकिन सिक्सटी फोर्टी के अंदर आप इसे फोल्ड नहीं कर सकते। बूट जो है अच्छी तरीके से आपको वेल्ड कवर दिया गया है। यहाँ पर एक हुक दिया गया जिसमें आप अपना सामान कोई भी रख सकते हैं। इस तरह बात करें तो किसी भी प्रकार का आपको हुक नहीं दिया गया है। ये आपकी पार्सल ट्रे जो है इसके अंदर आपको हुक मिलती है, जिससे आप जब भी बूट लिड को ओपन करोगे तो ये अपने आप ही उसके साथ ऊपर हो जाएगी। ऊपर की बात करें तो यहाँ पर भी आपको अच्छी तरीके से वेल्ड कवर दिया गया और साथ ही बूट को बंद करने के लिए यहाँ पर भी एक स्पेस मिलता है, साथ ही इस तरफ भी आपको एक स्पेस दिया गया है। यहाँ पर जो आप देख रहे हो ये है हाइड्रोलिक स्टड्स, जो कि काफ़ी अच्छे क्वालिटी की मुझे लगे। अब बात करते हैं इसके स्पेयर टायर टायर की। अगर स्पेयर व्हील की बात करें तो स्पेयर व्हील आपको वही स्टील रिम के अंदर मिलता है और जो इसकी साइज़ है वो आपको मिलती है इसके अंदर आर चौदह, यानी कि सेम साइज़ का आपको इसके अंदर स्पेयर व्हील दिया गया है। बूट लिफ्ट की बात करें तो लगभग आपको आ, इससे ज़्यादा बूट लिफ्ट आपको इसके अंदर दी जाती है, जिससे आपको सामान उतारने और रखने में थोड़ी सी परेशानी अगर हो सकती है। इसको करते हैं बंद। तो बस यही था Maruti Suzuki Swift V X I variant है। ये आपको वीडियो कैसी लगी, गाड़ी आपको कैसी लगी, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल वीडियो को कीजिए लाइक और चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। तब तक के लिए जय हिंद।